व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दना। व्यवसायात्मिका बुद्धिः एकेह कुरु नन्दना। बहुशाखाह्यनन्ताश्च बुद्धयो अव्यवसायिना। तेषां सततयुक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकम्। तेषां सततयुक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकम्। ददामि बुद्धियोगं ददामि बुद्धियोगं तं येन मामुपयान्ति ते।
ओम शांति। श्रीमद् भगवद गीता में आस्था रखने वाले सभी भाई और बहनों को सादर प्रणाम। भगवान उवाच तमसो मा ज्योतिर्गमया। इस कार्यक्रम में आपका फिर से स्वागत है। पिछले आठ एपिसोड्स यानी छियालीस से तिरपन एपिसोड्स में परमात्मा या भगवान का सत्य स्वरूप साकार है या निराकार, इस विषय पर हमने जो व्यापक चर्चा की उससे यह बात तो स्पष्ट हुई ही होगी कि परमात्मा या भगवान का वास्तविक स्वरूप साकार नहीं बल्कि षड्गुणैश्वर्य अलौकिक निर्गुण निराकार अखंड ज्योतिर्बिंदु स्वरूप है। यह सत्य स्वयं परमात्मा या भगवान अटल एवं अकाट्य प्रमाणों के साथ सिद्ध कर चुके हैं। अगर अभी भी भक्तों के मन में इसके बारे में कोई शंका है तो वे हमें कमेंट्स सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। भक्ति योग नामक बारहवें अध्याय के बीस श्लोक केवल उन भक्तों को ज्ञान देने के लिए निर्धारित है जो दृढ़ता से मानते हैं कि भगवान का असली स्वरूप निराकार नहीं बल्कि साकार है।
विशेष रूप से भक्तों को इस सत्य को किसी भी परिस्थिति में नजरअंदाज या हल्के में नहीं लेना चाहिए। आइए इन गुह्य एवं गंभीर बातों को ध्यान में रखते हुए इस एपिसोड में अपनी चर्चा जारी रखें। पिछले एपिसोड में हमने उन बारह दैवी गुण जिनका वर्णन बारहवें अध्याय के तेरहवें और चौदहवें श्लोक में किया गया है, जिन्हें भक्तों को परमात्मा या भगवान का सबसे प्रिय बनने के लिए अपनाना चाहिए, उनको अच्छी तरह से समझे होंगे। इसी प्रकार इस एपिसोड में हम उसी अध्याय के पंद्रहवा और सोलहवा श्लोक, उनमें प्रकट नौ और दैवी गुणों पर चर्चा करने जा रहे हैं। जो भक्त इन दैवी गुणों को जीवन में अपनाते हैं, वे न केवल भगवान के वास्तविक स्वरूप को पहचानते हैं, बल्कि उनके प्रिय भी बन जाते हैं। आइए सबसे पहले बारहवें अध्याय के पंद्रहवें और सोलहवें श्लोक को सुने, जो इन दैवी गुणों को प्रकट करते हैं।
यस्मान्नो द्विजते लोको लोकान्नो द्विजते च यः। यस्मान्नो द्विजते लोको लोकान्नो द्विजते च यः। हर्षामर्षभयोद्वेगैः हर्षामर्षभयोद्वेगैः मुक्तो यः स च मे प्रियः। हर्षामर्षभयोद्वेगैः मुक्तो यः स च मे प्रियः। अनपेक्षः शुचिर्दक्षः उदासीनो गतव्यथः। अनपेक्षः शुचिर्दक्षः उदासीनो गतव्यथः। सर्वारम्भपरित्यागी यो मद्भक्तः स मे प्रियः। यो मद्भक्तः स मे प्रियः।
सबसे पहले उन श्लोकों के शब्दों का अर्थ जान लेते हैं। लोकः इस वर्तमान संसार में, यस्मात् जिस किसी को, न उद्विजते जो तनाव या दबाव या चिंता, उसी को अंग्रेजी में स्ट्रेस, टेंशन, एंग्जाइटी कहते हैं, ऐसा उत्पन्न नहीं करते। लोकात संसार के लोगों द्वारा, न उद्विजते जो तनाव या दबाव, स्ट्रेस, टेंशन से चिंतित नहीं है। च और यह जो कोई भी हर्ष, उत्साह, अमर्ष, कष्ट, भय, भय, उद्वेग, तनाव या दबाव, मुक्तः मुक्त होना, यह जो कोई भी, सह वे, च और मैं मेरे लिए, प्रिय बहुत प्रिय, अनपेक्षा जिन्हें सांसारिक या भौतिक वस्तुओं को प्राप्त करने में कोई रुचि नहीं है, शुचि ही आंतरिक शुद्धता या स्वच्छता से युक्त, दक्षः कुशल या निपुणता, उदासीनः लापरवाही स्थिति में रहने वाले, गतव्यधः बिना व्यधा या कष्ट के, सर्व आरंभ मैं ही सभी कर्म कर रहा हूँ का भावना परित्यागी पूर्णतः त्यागी है। यह जो कोई भी मत भक्तः मेरे भक्त, सह ऐसे मैं मेरे लिए प्रिय बहुत प्रिय है। बारहवें अध्याय के श्लोक पंद्रह और सोलह में मत भक्तः और मैं शब्द स्पष्ट रूप से इस रहस्यमयी सत्य को स्पष्ट करते हैं कि भगवान इस ग्रह पर रहने वाले 800 करोड़ लोगों के लिए एक है। इन दोनों श्लोकों में नौ दैवी गुणों का उल्लेख है। स्वयं भगवान ने यह स्पष्ट किया है कि उपस्थिति भक्तों में से जो कोई भी इन दैवी गुणों को समझकर उन्हें जीवन में अपनाता है, वे मुझे सबसे अधिक प्रिय है। आइए समझने की कोशिश करें। प्रथम दैवी गुण, यस्मान्नो द्विजते लोको। जो भक्त इस संसार में अपने साथी, मित्र संबंधी, पड़ोसी या अन्य किसी भी मनुष्यों के लिए तनाव, दबाव या चिंता अर्थात स्ट्रेस, टेंशन और एंग्जाइटी इसका कारण नहीं बनते हैं, वे भगवान को सबसे प्रिय है। दूसरा दैवी गुण, लोकान्नो द्विजते च यः। इसी प्रकार जो दूसरों के द्वारा तनाव, चिंता, दबाव में नहीं आते, वे भक्त भी भगवान को प्रिय होते हैं।
यस्मान्नो द्विजते लोको लोकान्नो द्विजते च यः। इस पंक्ति में दो बार प्रयुक्त लोक शब्द अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह शब्द इस सत्य को स्पष्ट करता है कि गीता ज्ञान इस ग्रह पर रहने वाले 800 करोड़ लोगों पर लागू होता है। जैसा हमने कई बार चर्चा की, एक सौ सैंतीस श्लोकों में जो पांच शब्द अर्थात लोक, जगत, विश्व, सर्व, इह, यही सत्य का समर्थन करता है। इस पंक्ति के माध्यम से वर्तमान के भक्त भगवान के सबसे प्रिय बन सके, इसके लिए एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि न किसी को दुख या तनाव देना है, न ही किसी से दुख या तनाव लेना है। इसके लिए भक्तों के पास गीता को तत्व ज्ञान की दृष्टिकोण से समझने के अलावा कोई रास्ता नहीं है। तभी वे स्वयं को आत्मा के रूप में अनुभव कर सकते हैं और मन और बुद्धि के माध्यम से परमात्मा से संबंध जोड़कर आत्मा में निहित 26 दैवी गुणों का अनुभव कर सकते हैं। अब आते हैं तीसरा दैवी गुण पर, हर्षामर्ष भयोद्वेगैः मुक्तो। इस श्लोक में हर्ष, अमर्ष, भय, उद्वेग नामक चार विषय का उल्लेख है। आइए इन्हें समझने का प्रयास करें। हर्ष का अर्थ है उत्साह या खुशी। यह शब्द शरीर, मन, बुद्धि और इंद्रियों से युक्त प्रकृति तत्व द्वारा अनुभव किए गए विनाशकारी भौतिक सुख का प्रतीक है। चूंकि शरीर अनित्य है, अतः भक्तों को इस सत्य को पहचानना चाहिए कि इससे प्राप्त होने वाली सुख शांति भी अनित्य है। इसके विपरीत आत्मानुभव से प्राप्त सुख को आनंद कहा जाता है। जैसे सुख दुख, लाभ हानि, निंदा स्तुति है, भक्तों को आनंद के विपरीत शब्द का अभाव को पहचानना चाहिए। चूंकि इस आनंद का अनुभव अविनाशी आत्मा के माध्यम से होता है, इसीलिए आनंद भी अविनाशी अर्थात शाश्वत है। इसीलिए आनंद के गुण को आत्मानंद, सदानंद, ब्रह्मानंद, महदानंद, सत्यानंद, नित्यानंद इत्यादि शब्दों द्वारा वर्णित है। दूसरा अध्याय के बीसवां श्लोक, इस श्लोक स्पष्ट रूप से घोषित करता है कि आत्मा शाश्वत है, इसका न तो जन्म होता है और न ही मृत्यु।
अमर्ष का अर्थ है दर्द या दुख। जो दर्द या दुख लोगों को वर्तमान में अनुभव होता है वह शाश्वत नहीं है जैसा कि लोग सोचते हैं। सुख और दुख हर किसी के जीवन का हिस्सा है। इस ग्रह पर कोई भी मनुष्य ऐसा नहीं है जिसने दुख का अनुभव न किया हो। मनुष्य अपने जन्मों जन्म के पुण्य या पाप के आधार पर सुख या दुख का अनुभव करता है। इसीलिए जिन धर्म ग्रंथों पर हम विश्वास करते हैं वे भी स्पष्ट रूप से बताते हैं कि जो पुण्य व पाप कर्म करता है उसका फल उसी को भोगना पड़ेगा। लेकिन गीता में भगवान द्वारा सिखाए गए सहज राजयोग की प्रक्रिया से मनुष्य के जीवन में होने वाली दुख और पीड़ा की तीव्रता को कम कर सकते हैं और समय के साथ इसे पूरी तरह से खत्म भी कर सकते हैं। राजयोग का अर्थ है स्वयं को आत्मा के रूप में अनुभव करना और मन और बुद्धि के माध्यम से परमात्मा या भगवान को याद करना। भय, इस शब्द का अर्थ है डर। आज के समय में लोग कई तरह के डर के साथ जीते हैं। मृत्यु का डर, कमाए हुए धन और सामान को कोई लूट ले इसका डर, व्यापार में सफलता मिलेगी या नहीं इसका डर, खेल प्रतियोगिता में जीत होगी या नहीं इसका डर, प्राकृतिक आपदाओं से नुकसान होने का डर, रिश्तों के योजना के अनुसार न चलने का डर आदि। मृत्यु का भय सभी भयों से सबसे तीव्र माना जाता है। इस भय का मूल कारण यह है कि समस्त मानव जाति आत्मज्ञान के अभाव में गीता द्वारा प्रकट किए गए प्राथमिक आध्यात्मिक मूल सिद्धांत, जो मैं आत्मा हूँ यह शरीर मेरा है, की उपेक्षा करती है और 24 घंटे 365 दिन मैं शरीर हूँ के भ्रम या भ्रांति में रहते हैं। शरीर नाशवान है और आत्मा अविनाशी है। वे इस सत्य को समझते हुए आत्मा अनुभव करने में शत प्रतिशत असफल हुए हैं। इसी कारण से मृत्यु के निकट आने पर मृतक को तीव्र भय का अनुभव होता है। इस संदर्भ में इस विषय पर ध्यान देना चाहिए कि सोलहवां अध्याय के पहले तीन श्लोक में प्रकट किए गए 26 दैवी गुणों में से अभयम अर्थात निर्भयता या फियरलेसनेस पहला दैवी गुण के रूप में प्रकट किया गया है। इसका अर्थ यह है कि जिन भक्तों में मृत्यु के भय के साथ सभी भयों से आसानी से और स्वाभाविक रूप से छुटकारा पाने की दृढ़ इच्छा शक्ति है, उन्हें गीता के माध्यम से भगवान द्वारा सिखाए गए आध्यात्मिक ज्ञान को अपने जीवन में अपनाना चाहिए। जो इस प्रकार सभी भय से मुक्त हो जाते हैं, केवल वे भक्त ही भगवान को सबसे अधिक प्रिय होते हैं। अब आते हैं तनाव और चिंता का विषय पर। वर्तमान में समस्त मानवता किसी न किसी रूप में तनाव, दबाव, चिंता का सामना कर रही है। इनसे बाहर निकलने का तरीका ना जानने के कारण वे अपने दैनिक जीवन में गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं और कई मानसिक विकारों से पीड़ित हो रहे हैं। मानसिक तनाव से होने वाली जानलेवा बीमारियों अर्थात फैटल डिजीजेस से बचने के लिए मन को शांत रखने के अलावा कोई और तरीका या शॉर्टकट नहीं है। केवल गीता में भगवान द्वारा सिखाए गए राजयोग का अभ्यास ही एकमात्र समाधान है। केवल वे भक्त जो इस प्रकार सुख, दुख, भय और तनाव से मुक्त होते हैं, भगवान को सबसे प्रिय है। चौथी दैवी गुण अनपेक्षा, अर्थात कोई अपेक्षा या इच्छा न होने की अवस्था। भक्तों को यह समझना चाहिए कि इच्छा क्या है और यह क्यों नहीं होनी चाहिए। वर्तमान संकट या जटिल समय को देखते हुए केवल जो भक्त जिसको आत्मज्ञान प्राप्त है और जो इसकी अनुभूति में जीते हैं, उनके दिल में भौतिक नाशवान वस्तुओं को प्राप्त करने या संग्रह करने की इच्छा नहीं होती है, क्योंकि भौतिक साधन जितने भी है वे केवल अल्पकाल का सुख दे सकते हैं और एक जन्म तक ही सीमित है। यह सच्चाई केवल आत्मज्ञानी भक्त ही समझ सकते हैं। कोई कितनी भी भौतिक सुख सुविधाएं अर्जित कर ले, उसमें आत्मा में जन्मों जन्म से संचित तामसिक संस्कारों को सात्विक में बदलने की शक्ति नहीं होती। सच्चा सुख और आनंद गीता वर्णित सहज राजयोग द्वारा अपने तामसिक संस्कारों को सात्विक बनाने से ही प्राप्त होता है।
तेरहवां अध्याय का इक्कीसवां श्लोक और पंद्रह अध्याय का आठवां श्लोक में यह सत्य की खुलासा करता है कि आत्मा में निहित संस्कार मनुष्य के भविष्य के जन्म को नियंत्रित करते हैं और चौदहवां अध्याय का चौदहवां श्लोक यह स्पष्ट रूप से स्पष्ट करता है कि जो भक्त लोग सात्विक संस्कारों के साथ अपने शरीर का त्याग करते हैं, वे वर्तमान जन्म में भी सच्चे सुख आनंद का अनुभव करेंगे, कराएंगे और वे ही सत्य या कृतयुग जिसे भगवान बहुत जल्द ही इस धरती पर स्थापित करेंगे, उसमें उच्चतम श्रेणी का जन्म प्राप्त करने में सक्षम होंगे। इस अवसर पर सबसे गहरी और गंभीर बात जो हर किसी को समझनी चाहिए वह यह है कि वर्तमान के भक्तों के पास तामसिक संस्कारों को सात्विक संस्कारों में बदलने के लिए गीता में स्वयं भगवान द्वारा सिखाए गए राजयोग के मार्ग पर चलने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं है। केवल वे भक्त ही भगवान को सबसे अधिक प्रिय होते हैं जो उस प्रकार का अनुष्ठान करते हैं। अब आते हैं पांचवा दैवी गुण, क्या है? शुचि कहा। इस शब्द का अर्थ है स्वच्छता, शुद्धता या पवित्रता। जो लोग सौ प्रतिशत देहभान से ग्रस्त है, वे शरीर की स्वच्छता को प्राथमिकता देते हुए हर दिन साबुन और शैम्पू से नहाते हुए अपने शरीर को साफ करते हैं। आत्मशुद्धि के बिना भगवान को प्राप्त नहीं कर सकते, ऐसा भावना पर पूर्ण विश्वास रखते हुए भी वे आत्मज्ञान और राजयोग की प्रक्रिया जो भगवान स्वयं ने गीता के माध्यम से जो आत्मशुद्धि की प्रक्रिया का खुलासा किया है, फिर भी वे प्राप्त करने में आज तक असफल रहे। वर्तमान के कठिन समय में इसे ध्यान में रखते हुए पांचवा अध्याय ग्यारहवां श्लोक यह स्पष्ट रूप से स्पष्ट करता है कि भक्तों को अपने शरीर, मन, बुद्धि और इंद्रियों का उपयोग केवल आत्मशुद्धि के लिए करना चाहिए। इस प्रकार स्वयं को शुद्ध करने वाले भक्त ही भगवान को सर्वाधिक प्रिय होते हैं। छठा दैवी गुण दक्ष।
इस शब्द का अर्थ है कुशलता या निपुणता, अर्थात स्किलफुल। जब भगवान केवल मनुष्यों को ही जो बुद्धि नेत्र प्रदान किया उसे खोलेंगे और गीता को केवल तत्व ज्ञान की दृष्टिकोण से समझेंगे, तभी वर्तमान संकटपूर्ण समय को देखते हुए वे मैं शरीर हूं के परधर्म पथ को छोड़कर मैं आत्मा हूं, यह शरीर मेरा है के स्वधर्म के पथ पर यात्रा कर पाएंगे। जो लोग बुद्धि नेत्र बंद करके अंधविश्वास या मूढ़ विश्वास में चलते हैं, उनमें यह कुशलता या सद्विवेक नहीं हो सकता। इसीलिए जिन भक्तों में दक्षता का दैवी गुण होता है, वे भगवान को सबसे अधिक प्रिय होते हैं। अब आते हैं सातवां दैवी गुण पर। क्या है? उदासीनो। इस शब्द का अर्थ है जो भक्त वर्तमान समय में भगवान को प्राप्त और अनुभव करने के लिए दृढ़ है, उनमें अपनी प्राथमिकताओं के बारे में स्पष्ट होना चाहिए। उनके लिए दो रास्ते खुले हैं। पहला, सौ प्रतिशत अंधविश्वास या मूढ़ विश्वास के मार्ग पर आज तक जो चलते आए वैसा ही चलते हुए मन बुद्धि तथा इंद्रियों का गुलाम होकर विनाशकारी सुखों का अनुभव करना। अब आते हैं दूसरा रास्ता पर। इसके विपरीत अपने दिव्य बुद्धि को जागृत करते हुए राजयोग के मार्ग को अपनाकर आत्मा में भरा हुआ तामसिक संस्कार को सात्विक में परिवर्तन करने में ही समय और शक्ति लगाना। सत्युग जिसे भगवान बहुत जल्द ही स्थापित करने वाले हैं, उसमें उत्कृष्ट जन्म प्राप्त करने के लिए पुरुषार्थ करते रहना। ऐसे भक्त ही वर्तमान समय विनाशी वस्तु वैभव के प्रति वैराग्य वृत्ति को धारण करते हैं और वे ही भगवान को प्रिय होते हैं। अब आते हैं आठवां दैवी गुण पर, गतव्यदः। इस शब्द का अर्थ है राजयोग के माध्यम से आत्मशुद्धि, उसके द्वारा जो भक्त संस्कार परिवर्तन करने में सक्षम होते हैं, वे जैसा कि गतव्यधा शब्द स्पष्ट करते हैं, वर्तमान में अपने दैनिक कर्मों के कारण होने वाले कष्टों या कठिनाइयों को स्वाभाविक रूप से और आसानी से सहन कर सकते हैं। वे इस सच्चाई को पहचानते हैं कि वर्तमान समय अत्यंत जटिल है, जैसा कि सातवां अध्याय तीसरा श्लोक और वही अध्याय के उन्नीसवां श्लोक में घोषित किया गया है। यह भगवान की और समय की पुकार, call of God and call of time है।
जो भक्त इस सत्य को ध्यान में रखते हुए केवल परमात्मा या भगवान की प्राप्ति और अनुभूति का विषय को ही सर्वोच्च प्राथमिकता देते हैं, वे ही इस पुरुषार्थ में जो भी दुख, दर्द या परेशानी का अनुभव होती है उसे आसानी से पार कर लेते हैं। जो लोग ऐसी मनोस्थिति में होते हैं वे पहाड़ जैसी समस्या को रुई समान अनुभव करते हुए अपने लक्ष्य और मंजिल को प्राप्त करने की दिशा में कदम बढ़ाते हैं। ऐसे भक्त ही भगवान को प्रिय होते हैं। अब आते हैं नौवां दैवी गुण पर, सर्वारंभ परित्यागी। इस शब्द का अर्थ जानेंगे। वर्तमान में जिन भक्तों को आत्मज्ञान प्राप्त है वे प्रत्येक कर्म भगवान के धर्म स्थापना के कर्तव्य के समर्थन में करते हैं। जैसा कि हमने तिरपनवा एपिसोड में सर्व कर्म फल त्यागम विषय पर विस्तार से चर्चा की है, उन कर्मों का फल भी भगवान को अर्पित किया जाता है। इससे उन्हें यह सच्ची एवं शुद्ध अनुभूति होती है कि मैं जो कर्म करता हूँ उसका कर्ता मैं नहीं हूँ, भगवान मेरे माध्यम से कर्म करा रहे हैं। गीता ऐसी भावना रखने वालों को सर्वारंभ परित्यागी या उत्तरदायित्व की भावना का त्याग करने वाले भक्तों के रूप में वर्णित करती है। ऐसे भक्त भगवान को सबसे प्रिय होते हैं। जो भक्त इन नौ दैवी गुणों को अपने जीवन में धारण कर लेते हैं वे न केवल भगवान को प्राप्त और अनुभव ही नहीं बल्कि उनके सबसे प्रिय भी बन जाते हैं। इस व्यापक चर्चा के माध्यम से हमने उपरोक्त दो श्लोकों द्वारा प्रकट किए गए गहन तत्व को समझने का प्रयास किया। गीता प्रेमियों, जिज्ञासुओं और भक्तों को इस अत्यंत गुह्य और गंभीर सत्य को नजरअंदाज या हल्के में नहीं लेना चाहिए। भक्तों को इस बात को समझना है कि न केवल भगवान की प्राप्ति और अनुभूति ही पर्याप्त नहीं है, बल्कि भगवान के प्रिय बनने के लिए भी स्वयं भगवान द्वारा बताए गए नौ दैवी गुणों को अपने जीवन में अपनाना होगा। आइए हम फिर से उनकी संक्षेप में समीक्षा करें। पहला गुण, भक्तों को इस दुनिया में साथी मनुष्यों को तनाव, दबाव या चिंता का कारण नहीं बनना चाहिए। दूसरा, उसी प्रकार भक्तों को इस संसार के लोगों से तनाव व दबाव या चिंता नहीं लेनी चाहिए। तीसरा, आत्मज्ञानी भक्तों को इस भौतिक संसार में चलते हुए अनुभव होने वाले सुख दुख, चिंता, भय, लाभ, हानि आदि से परे होकर राजयोग के द्वारा आत्मिक आनंद में ही विचरण करना है। चौथा, आत्मज्ञानी भक्तों को वर्तमान संकट काल को देखते हुए भौतिक नाशवान वस्तुओं को प्राप्त करने की इच्छा नहीं रखनी चाहिए। पांचवा, भक्तों को अपने देह, मन, बुद्धि और इंद्रियों का उपयोग केवल आत्मशुद्धि के लिए ही करना चाहिए, जिसका एकमात्र उद्देश्य आने वाले सतयुग में श्रेष्ठ पद प्राप्त करना है। छठा, भक्तों को दिव्य बुद्धि को जागृत करना चाहिए और गीता में भगवान द्वारा प्रकट किए गए गहन तत्व को समझने की दक्षता प्राप्त करनी चाहिए। अब आते हैं सातवां गुण पर। भगवान द्वारा स्थापन होने वाले दैवी सतयुगी श्रेष्ठाचारी दुनिया में श्रेष्ठ जन्म प्राप्त करने के लिए भक्तों को वर्तमान जीवन में वस्तु, वैभव, पदार्थ आदि की आकर्षण से वैराग्य वृत्ति को धारण करना चाहिए। आठवां, राजयोग के माध्यम से आत्मशुद्धि और उसके माध्यम से जिन भक्तों ने संस्कार परिवर्तन का सर्वोच्च लक्ष्य लिया है, उन्हें अपने दैनिक जीवन में आने वाले कष्टों या कठिनाइयों को गिनती नहीं करनी चाहिए। नवे, भक्तों को कर्तापन के भान से, मैपन के भान से मुक्त रहना चाहिए। अर्थात करण करावनहार भगवान है, उनके सत धर्म के कार्य में सहयोग के लिए ही हर कर्म करते रहना है। जिन लोगों में ये नौ दैवी गुण होते हैं, केवल वे ही परमात्मा या भगवान को प्राप्त करते हैं और उसका अनुभव करते हैं और वे ही भगवान के अत्यंत प्रिय बनते हैं। इस एपिसोड सहित पिछले 25 एपिसोड्स में 36 श्लोकों में परमात्मा या भगवान को प्राप्त और अनुभव करने की विधि का वर्णन, इसकी गहन चर्चा की गई है। गीता प्रेमी और गीता प्रचारक, जिज्ञासु और भक्त जो भगवान को पाने और उसका अनुभव करने के लिए कृत संकल्प है, वे किसी भी परिस्थिति में इन श्लोकों द्वारा प्रकट रहस्यमय सत्यों की उपेक्षा न करे या इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए। आइए इस एपिसोड में चर्चा यही समाप्त करें। पिछले दो एपिसोड्स में हमने उन 21 दैवी गुण पर चर्चा की है जो आज के भक्तों में भगवान के प्रिय बनने के लिए होने चाहिए। इसी तरह हम आगामी एपिसोड में दो और अद्भुत श्लोकों के तत्व पर चर्चा करने जा रहे हैं, जो सात और दैवी गुणों को प्रकट करते हैं, जो भक्तों में भगवान के प्रिय बनने के लिए होने चाहिए।
तब तक के लिए सभी को नमस्कार। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु। ओम शांति।